आज हम बनाएंगे PRAWNS MASALA CURRY recipe. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें लगेगा 250 ग्राम प्रॉन्स, जिसे मैंने अच्छी तरह धोकर साफ़ कर लिया है। एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक कट किया हुआ, दो बड़े साइज़ का टमाटर बारीक कट किया हुआ। तड़के के लिए हमें तेज़पत्ता और जीरा लगेगा और नमक, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर लगेगा। तो सबसे पहले तेल गरम हो जाने पर हमें तेज़पत्ता और जीरा का तड़का देना है। इसके बाद हमें बारीक कट की हुई प्याज डालनी है और प्याज को हमें हल्का सा ब्राउनिश करना है। इसके बाद इसमें हम अदरक, लहसुन, मिर्ची का पेस्ट डालेंगे 2 से 3 चम्मच और इसे हमें अच्छी तरह फैला देना है। इसके बाद हम 2 टमाटर बारीक कट की हुई उसमें डालेंगे प्याज और इसे फैला देंगे। इसके बाद इसमें हम टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे, हल्दी डालेंगे, गरम मसाला पाउडर डालेंगे, रेड चिली पाउडर डालेंगे, भुना हुआ जीरा का पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे और थोड़ा धनिया पाउडर डालेंगे। और इसके बाद हमें इसे गैस की आंच स्लो करके इसे हमें 10 मिनट के लिए ढक देना है। 10 मिनट बाद देखेंगे तो हमारा टमाटर गल जाएगा और प्याज भी पक जाएगा। तो इसे हमें एक बार अच्छी तरह चला लेना है। अब जो हमारे 250 ग्राम प्रॉन्स है उस पर हमें अच्छी तरह मसाले के ऊपर फैला देना है और इसे हमें वापस से थोड़ा सा हल्का सा नमक और डालना है और इसे हमें अच्छी तरह से वापस से ढक देना है। अब देखेंगे 10 मिनट बाद ये प्रॉन्स काफ़ी पानी छोड़ देगा और इसे हमें ये मसाला इसी में हमें भुनना है, प्रॉन्स के पानी में ही। इसे हमें 10-10 मिनट के लिए ढककर और इसे पकाना है। प्रॉन्स काफ़ी जल्दी पक जाता है। देखिए इसे मैंने अच्छी तरह चला लिया है। अब हमें जितना चाहिए उस हिसाब से हम पानी डाल के इसका ग्रेवी कर सकते हैं। पानी डालने के बाद इस मिनट ढक देना है ताकि ये पक जाए। 10 मिनट बाद देखेंगे तो हमारा ये तैयार हो गया है PRAWNS MASALA CURRY. अब ऊपर से हम थोड़ा सा कट किया हुआ धनिया पाउडर डालेंगे। देखिए तैयार हो गई है हमारी PRAWNS MASALA CURRY. अब इसे हम रोटी और चावल से खा सकते हैं।